हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल Jaya Sehgal में। आज के सेगमेंट में हम फिर से बात करेंगे किचन herbs की, जिन्हें आप गमले में या अपने kitchen garden में ग्रो कर सकते हैं। पिछली बार भी हमने स्टीविया प्लांट के बारे में जाना था। आज हम तीन नए पौधों के बारे में जानेंगे जिन्हें लोग एक ही समझने की गलती करते हैं। सबसे पहले स्क्रीन पर जो आप पौधा देख रहे हैं, यह अजवाइन नहीं है। इसे लोग अजवाइन समझ के अपने घर में ग्रो करते हैं, लेकिन यह भी एक अच्छा हेल्दी herbs है, लेकिन यह अजवाइन नहीं है। इसका नाम है Mexican mint. यह मैक्सिको का पौधा है जो mint फैमिली से बिलोंग करता है। इसकी पत्तियाँ मोटी तथा इसमें तरल भरा होता है। इसको एस्थमेटिक एलर्जी वगैरह में यूज़ किया जाता है। सेकंड herbs जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है oregano. Oregano जो पिज़्ज़ा, पास्ता वगैरह में पाउडर डलता है और उसके सैशे हमें साथ में मिलते हैं, यह भी mint फैमिली का एक पौधा होता है, लेकिन इसकी पत्तियाँ अजवाइन की पत्तियों से थोड़ी छोटी होती हैं, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब आप अंतर कर सकते हैं अजवाइन और oregano में। Oregano की पत्तियों पर छोटे-छोटे बाल होते हैं, इसी से पता चलता है यह oregano है। इसके जो स्टेम्स होती हैं वो mint के जैसी होती हैं, इसकी पत्तियां थोड़ी छोटी होती हैं, उसमें तरल पदार्थ ज़्यादा मात्रा में नहीं होता। लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छी पहचान इसकी है कि इसकी पत्तियों पर बाल होते हैं। इनकी पत्तियों को सुखाकर हम उनका पाउडर बनाकर या हल्का ग्राइंड करके पिज़्ज़ा, पास्ता, सूप आदि में डाल सकते हैं। इन तीनों ही पौधों जिनके बारे में मैं बता रही हूँ, आप kitchen garden में आसानी से उगा सकते हैं तथा आप इसे गमलों में भी उगा सकते हैं। अब फाइनली तीसरी herbs जो है, जो लोग इसे अजवाइन और oregano समझते हैं और मैक्सिकन हर्ब में अंतर नहीं कर पाते, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है ऑथेंटिक अजवाइन का पौधा। सच में अजवाइन का पौधा देखने में ऐसा होता है। जो इसके फ्लावर होते हैं इसी में से अजवाइन के बीज निकलते हैं, जिन्हें हम पूरी में, ब्रेड पकोड़े के बैटर में, समोसे के ऊपर के क्रस्ट में यूज़ करते हैं। यह ऐसे फ्लावर से होते हैं तथा इसी में से अजवाइन के वो बीज निकलते हैं। I hope आप समझ गए होंगे Mexican mint, oregano और अजवाइन में क्या अंतर होता है। यह तीनों ही herbs बहुत अच्छी हैं, एक दूसरे से रिलेट भी करती हैं, mint फैमिली की हैं, इसलिए आप इन तीनों को ही अपने kitchen garden में ऐड कर सकते हैं। तीनों के जायके अलग होते हैं, तीनों को सूप या अलग चीज़ों में यूज़ किया जाता है। Thank you. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल Jaya Sehgal को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मैं आशा करती हूँ कि आगे भी आपके लिए ऐसी वीडियो लाती रहूँगी। Have a nice day. Thank you.